तो भैया Median को फाइंड करने के लिए you must know कि Median होता क्या है, जिसको फाइंड कर रहे हो पता तो चले वो चीज़ क्या है। <laughs> तो Median एक ऐसा नंबर है जो पूरी ऑब्जर्वेशंस को दो पार्ट में डिवाइड करता है। 50% उस नंबर से बिलो होते हैं और 50% उस नंबर से एबव होते हैं। अनग्रुप डेटा की एग्जांपल लेके आपको मैं समझाता हूँ। Let us suppose, सिर्फ आप ये बताओ कि ये दो ऑब्जर्वेशन, ये वाली जिनकी पोजीशन ये है, वो यहाँ पर किस ग्रुप में छुपी होंगी? क्या वो फर्स्ट ग्रुप में होंगी? नो। क्यों यार, इस ग्रुप में तो सिर्फ 4 ही ऑब्जर्वेशन आ रही है, मेरे को कौन सी ऑब्जर्वेशन तक जाना है? ट्वेंटी फर्स्ट ऑब्जर्वेशन तक जाना है। यहाँ पर कितनी ऑब्जर्वेशन हैं? 2, तो टोटल कितनी हो गई है? 6। तो 40 तक तो 6 ऑब्जर्वेशन ही कवर हो रही हैं। फिर नेक्स्ट ग्रुप को भी अगर मैं टोटल कर सकते हैं, आगे वैसे जाने की हमें जरूरत नहीं होती है, ठीक है, आगे वाला डेटा नहीं चाहिए होता है, बट बना देते हैं जब बच्चों को सिखाते हैं कि सभी का सीएफ निकालो, वैसे जरूरत नहीं होती है। अब इसको इसमें प्लस कर।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप अच्छे से होंगे। My dear students, as you know we are preparing for term2 exam. तो अभी हम चैप्टर नंबर 14 पे हैं from NCERT and that is statistics. बहुत इजी चैप्टर है। मैं आपको बता दूं फिर से, मैं लास्ट लेक्चर में भी बताया था यार, ये चैप्टर की term2 के लिए सबसे ज़्यादा वेटेज है 8 मार्क्स। टोटल आपके सिलेबस में 7 चैप्टर्स हैं। एपी क्वाड्रेटिक, सर्कल कंस्ट्रक्शन 4 हो गए, surface area volume, application of trigonometry 6 हो गए, सेवंथ नंबर पर आ गया ये सबसे ज़्यादा weightage out of 7 chapter, सबसे ज़्यादा वेटेज इसी चैप्टर की है। इस चैप्टर के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, एकदम इसको परफेक्ट करना है। इसकी अच्छी बात क्या है, सबसे इजी चैप्टर ये, सबसे इजी चैप्टर ये। आपको 4 बेसिक फॉर्मूले याद करने हैं, 2 फॉर्मूले आपको मीन के लिए याद करने हैं, direct method and assumed mean method. एक फार्मूला आपको मोड के लिए याद करना है, जो कि तीनों फार्मूले ये मैं आपको सिखा चुका हूं। और आज के लेक्चर में हम Median सीखेंगे, that is the fourth formula, that's all. 4 फॉर्मूले याद करो और बेसिक जो इनका होता है वो क्या चीजें हैं, ये मीन क्या होता है, Median क्या होता है, मोड क्या होता है, वो मैं आपको फर्स्ट लेक्चर में पूरा सिखा चुका हूं। 4 फॉर्मूले याद करो, 8 मार्क्स term2 में इस चैप्टर के कंफर्म है, ठीक है। चैप्टर के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज मत करना, फॉर्मूले याद कर लेना। अगर आपसे फॉर्मूले याद नहीं होते हैं मेरे को बताओ, कुछ टेक्निक्स बताऊंगा कि कैसे याद करने। तो वैसे कोई <laughs> जादू मंत्र तो नहीं है कि याद हो जाए, आपको प्रैक्टिस ही करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस के बाद आपको वो याद हो जाएंगे, ठीक है। I hope बहुत से स्टूडेंट्स ने अभी याद कर भी लिए होंगे। तो देखें आज के लेक्चर में हम ग्रुप डेटा के लिए Median को फाइंड करेंगे। किसको फाइंड करेंगे? Median. तो भैया Median को फाइंड करने के लिए you must know कि Median होता क्या है, जिसको फाइंड कर रहे हो पता तो चले वो चीज क्या है। <laughs> तो Median एक ऐसा नंबर है जो पूरी ऑब्जर्वेशंस को दो पार्ट में डिवाइड करता है। 50% उस नंबर से बिलो होते हैं और 50% उस नंबर से एबव होते हैं। अनग्रुप डेटा की एग्जांपल लेके आपको मैं समझाता हूं। Let us suppose यहां पर मैं कुछ ऑब्जर्वेशंस ले लेता हूं। मेरे पास यहां पर ऑब्जर्वेशंस आ गई 5 6 2 3 7, 8, 9 and 10, let us suppose. तो आपको बोल दिया गया इनका Median बताइए। मीडि-, Median बोले तो मिड वैल्यू क्या है इसकी, बिल्कुल एग्जैक्ट जो मिड में आ रहा है। तो मेरे प्यारे बच्चे, Median का कोई भी क्वेश्चन हो, सबसे पहले आपको इस डेटा को अरेंज करना है, ऑब्जर्वेशंस को अरेंज करना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में, असेंडिंग या डिसेंडिंग किसी ऑर्डर में भी आप लिख सकते हो। तो मेरे बच्चे, Median का सबसे जो पहला स्टेप है, डेटा को अरेंज करो। तो मैं यहां पर इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करके लिख रहा हूं। तो सबसे पहले मैं छोटा नंबर लिख रहा हूं 2, फिर उसके बाद उससे बड़ा सर जी 3, फिर इससे बड़ा देखो कौन है सर जी 5, फिर कौन है सर 6, उसके बाद 7, फिर 8, then 9 and then 10। तो this is a first step for median. Group data के लिए भी अगर आपको क्वेश्चन आता है और आपको Median पूछा हुआ है, पहले डेटा को अरेंज करना है। तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमेशा अरेंज किया करो, अच्छा कंफर्टेबल होता है वो, ठीक है। तो यहां पर हमने इसको अरेंज कर दिया। अब Median अनग्रुप डेटा के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ आप देखो मिड में कौन सा नंबर आ रहा है, कौन सी ऑब्जर्वेशन मिड में आ रही है, काउंटिंग फिर करनी पड़ेगी ये कितनी ऑब्जर्वेशन है, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 ऑब्जर्वेशंस हैं। तो मिड में क्या आया, तो आप बोलोगे सर <laughs> ऑब्जर्वेशंस 8 है तो मिड में कोई भी नहीं आया, 50% इधर हो गए, 50% इधर हो गए। नो, मिड में यहां पर 2 ऑब्जर्वेशंस आएंगी। इवन के केस में अगर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस इवन होती है तो मिड में 2 मिलेंगे, अगर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस ऑड होंगी तो मिड में आपको एक ही मिलेगा, उसी को Median बोलना है। तो यहां पर 2 आ गए, तो हम ऐसा करेंगे 3 ऑब्जर्वेशंस इधर कर देंगे, 3 इधर कर देंगे, तो मिडल में आपको 2 दिख रही है। अब ये जो 2 दिख रही हैं, बस इन दोनों का आपने एवरेज निकालना है, इन दोनों का मीन निकालना है। यानी Median क्या होगा इस डेटा के लिए, यार इन दोनों का सम डिवाइड बाई 2। अगर सिंगल बचती ना, ऑड के केस में सिंगल बचती है तो वही Median है, लेकिन अगर 2 बच रही है दोनों का सम डिवाइड बाई 2, यानी इन दोनों का एवरेज। तो आपके पास आ गया thirteen by two, that is six point five, that's all. अब ये 6.5 जो आपने Median बताया इस डेटा के लिए, ये 6.5 किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये क्या बताना चाहता हमें 6.5? भाई 6 पॉइंट हमें ये बता रहा है कि यहां जितनी भी ऑब्जर्वेशंस हैं उसमें से 50% ऑब्जर्वेशन 6.5 से लेस है, उनकी वैल्यू छोटी है, और 50% ऑब्जर्वेशन 6.5 से एबव है, उनकी वैल्यू 6.5 से ज्यादा है। नोटिस करो, देखो 6.5 से लेस देखते हैं कितनी, 1 2 3 4, 4 observations out of 8, 4 observations are less than median.
तो ये डेटा को दो पार्ट्स में डिवाइड करता है, 50-50% कर देता है। और 6.5 से एबव भी 4 ही होंगी, काउंट कर लो, 1 2 3 4, 50-50%, ठीक है। तो you must know what is the meaning of Median, क्योंकि आपको क्वेश्चन आएगा, आपको पूछेगा फाइंड Median, आपको फॉर्मूला याद है, निकाल लिया। फिर एक सब क्वेश्चन होता है नीचे, इंटरप्रिएट द रिजल्ट, यानी जो रिजल्ट आपने निकाला, जो आपने Median निकाला, अब उसको एक्सप्लेन करो what it means according to the given information. तो वो आपको यही बताना है, 50% एबव 50% लेस, जो भी डेटा गिवन होगा। I hope it is clear. तो ये जो मैंने आपको समझाया, ये मैं फर्स्ट लेक्चर में भी आपको सिखा चुका हूं, तो वो लेक्चर भी आप जरूर देखना, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं ग्रुप डेटा के लिए। अब ग्रुप डेटा में प्रॉब्लम है एक छोटी सी। क्या प्रॉब्लम है? देखो, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस भी हमें पता चल जाती है। जैसे मैंने यहां फ्रीक्वेंसी ले लिया हर एक ग्रुप की फ्रीक्वेंसी मेरे पास 42 आ गई, यानी जो मेरे पास टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हैं वो 42 है। कितनी ऑब्जर्वेशंस हैं? 42। जैसे यहां कितनी ऑब्जर्वेशंस थी? 8, तो यहां कितनी ऑब्जर्वेशंस हैं? 42। आप समझ तो गए हो कि Median क्या है। जैसे इस एग्जाम्पल को इससे कनेक्ट करो, यहां 8 ऑब्जर्वेशन थी, 3 इधर कर दी, 3 इधर कर दी, मिडल में 2 आई। यहां पर 42 है तो मिड में भी 2 आएंगी क्योंकि इवन नंबर है, मिड में 2 आएंगी। अब वो जो मिड में 2 होंगी उनकी पोजीशन क्या है? जैसे यहां पर इनकी पोजीशन क्या थी सर जी, ये फोर्थ और फिफ्थ पोजीशन पर आती है 2 ऑब्जर्वेशन। यहां पर है 42 ऑब्जर्वेशन। अरे यार 20 ऑब्जर्वेशन इधर कर दो, 20 इधर कर दो, 40 कंज्यूम हो गई, 40 कंज्यूम हो गया ऑब्जर्वेशन, 40 ऑब्जर्वेशन, 20 ऑब्जर्वेशन आपने लेफ्ट कर दी, 20 आपने राइट कर दी, तो बीच में 2 ऑब्जर्वेशन बच रही हैं, उनकी पोजीशन बताइए, ऑब्जर्वेशन नहीं, उनकी पोजीशन क्या होगी? तो आप बोलेंगे सर एक तो ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन पर आ रही है और एक 22 पोजीशन पर आ रही है। एम आई राइट? 20 इधर कर दी, 20 इधर कर दी, तो 42 टोटल है, बीच में 2 आई, उनकी ये पोजीशन होगी। पोजीशन तो ये होगी, लेकिन अगर मैं आपको ये पूछूं यार ट्वेंटी फर्स्ट नंबर पर कौन सी ऑब्जर्वेशन है इस डेटा से बताइए, मैं आपको पूछूं 22 पोजीशन पर कौन सी ऑब्जर्वेशन इस डेटा से बताइए, तो यहां पर आप थोड़ा सा चैलेंज फील करें। क्या बता ही नहीं सकते यार, नहीं बता पाओगे, ग्रुप्स बने हुए हैं ना, ऑब्जर्वेशन तो दिख ही नहीं रही आपको। जैसे यहां पर देखो, मैं आपको अगर पूछता हूं इसमें थर्ड ऑब्जर्वेशन कहां पर है, थर्ड ऑब्जर्वेशन, तो आप फटाक से बता दोगे 5। फिर मैं आपको बोलूं फोर्थ ऑब्जर्वेशन कहां है, तो आप बता दोगे 6। मैं आपको बोलूं फिफ्थ ऑब्जर्वेशन कहां है, आप बता दोगे 7। क्यों? ऑब्जर्वेशन दिख रही है ना। तो जब ऑब्जर्वेशंस के ग्रुप्स बना दिए, ऑब्जर्वेशंस कहां दिख रही हैं आपको? सिर्फ ये इंफॉर्मेशन है कि 20 और 30 के बीच में कितनी ऑब्जर्वेशंस है, 4। लेकिन वो 4 नंबर क्या है? क्या वो 21 है, क्या, क्या वो 23 है, क्या वो 26 है, क्या वो 29 है? <laughs> नहीं बता सकते ना, दिख ही नहीं रही। That is the problem. तो यहां पर आपने इस अनग्रुप डेटा का जो कॉन्सेप्ट है इधर अप्लाई जरूर करना है, क्रैमिंग नहीं करनी है। मैंने Median का फॉर्मूला याद कर लिया तो ये लिखना है, पहले समझो ध्यान से। जैसे ट्वेंटी फर्स्ट ऑब्जर्वेशन वो कौन से ग्रुप के अंडर छुपी होगी, वैसे ये ढूंढो बस।
तो जो मैं आगे कॉलम बनाने वाला हूं उसमें भी आपको कोई टेंशन नहीं होगी, बड़े आराम से आप समझ जाओगे। सिर्फ आप ये बताओ कि ये दो ऑब्जर्वेशन, ये वाली जिनकी पोजीशन ये है, वो यहां पर किस ग्रुप में छुपी होंगी? क्या वो फर्स्ट ग्रुप में होंगी? नो। क्यों यार, इस ग्रुप में तो सिर्फ 4 ही ऑब्जर्वेशंस आ रही हैं, मेरे को कौन सी ऑब्जर्वेशन तक जाना है? ट्वेंटी फर्स्ट ऑब्जर्वेशन तक जाना है। यहां पर कितनी ऑब्जर्वेशंस हैं? 2, तो टोटल कितनी हो गई ये? 6। तो 40 तक तो 6 ऑब्जर्वेशंस ही कवर हो रही हैं। फिर नेक्स्ट ग्रुप को भी अगर मैं देख रहा हूं तो 6 में 5 ऐड कर दिया मैंने, 11 ऑब्जर्वेशन, यानी इन तीनों का सम कितना है? 11। इस ग्रुप तक भी, इस ग्रुप तक सिर्फ 11 ऑब्जर्वेशन ही कवर हुई हैं, ट्वेंटी फर्स्ट तो अभी बहुत दूर लग रहा है। तो यहां पर 11 तक पहुंच गए हम और उसमें 6 ऐड कर दिया मैंने, 11 और 6, सर 11 और 6 हो गए 17। इस ग्रुप में भी ट्वेंटी फर्स्ट नहीं आया, 17 तक ही पहुंचे हैं। फिर मैंने 17 में 2 ऐड कर दिया, 17 में 2 ऐड किया तो कितना हो गया सर जी 19, अभी भी ट्वेंटी फर्स्ट तक नहीं आया हूं। इस ग्रुप में भी हमारा <laughs> ये वाली दो ऑब्जर्वेशंस नहीं है। I hope you are getting the concept what I am saying. Okay, तो यहां पर आपको क्या करना है, इन फ्रीक्वेंसीज का टोटल करते जाना है और इन पोजीशन तक पहुंचना है। तो फ्रीक्वेंसी को क्यूमुलेट करने के बाद ही आप वहां तक पहुंच पाते हो। तो मेरे प्यारे बच्चे, यहां पर जो मैं ये टोटल टोटल करके दिखा रहा था, इसको बोलते हैं सीएफ। क्या बोलते हैं? सीएफ। सीएफ बोले तो Cumulative Frequency. क्यूमुलेटिव का मतलब होता है चीजों को जोड़ना, प्लस करना, ठीक है। तो यहां पर इन फ्रीक्वेंसीज को क्यूमुलेट करना है। जैसे फर्स्ट ग्रुप के लिए जो Cumulative Frequency है वो 4 ही होगी, जो नेक्स्ट वाली जो ग्रुप है उसकी Cumulative Frequency 6 होगी। ये 6 कैसे हुई? ये जो 6 है इस ग्रुप के लिए, मतलब ये दोनों फ्रीक्वेंसीज को आपने ऐड कर दिया, यानी 20 टू 40 के बीच में 6 ऑब्जर्वेशंस आ रही हैं, ठीक है। इधर से लेकर इधर तक 6 ऑब्जर्वेशन, बस इनको ऐड करते जाना है, ऐसे ऐड करते जाओ। फिर इस 6 को इस 5 में ऐड करो 11, फिर जो 11 आया इसको इसमें ऐड करो सर जी 70, फिर 17 आया इसमें 2 ऐड करो सर जी 19। तो इस ग्रुप तक, इस ग्रुप की बात करो, इस ग्रुप तक कितनी ऑब्जर्वेशंस को हमने देख लिया 19, लेकिन हमने कहां तक पहुंचना है, ट्वेंटी फर्स्ट ऑब्जर्वेशन तक जाना है। तो मेरे प्यारे बच्चे, अब मैं 2 में, अ, 19 में 3 ऐड करूंगा तो यहां कितना आएगा 22। यानी इस ग्रुप को ध्यान से देखो, 70 के बाद ही वो ऑब्जर्वेशन होगी जो किस पोजीशन पर आ रही होगी, ट्वेंटी फर्स्ट एंड 22 पोजीशन पर, क्योंकि यहां पर कितनी ऑब्जर्वेशंस कवर हो रही हैं 22। तो 21 वाली जो ऑब्जर्वेशन है वो भी इस ग्रुप के अंदर आ रखी है और जो 22 वाली ऑब्जर्वेशन है वो भी इसी ग्रुप में आ रखी है। यानी कहने का मतलब वो जो दो ऑब्जर्वेशन आपको मिडल वाली ढूंढनी होती हैं वो इस ग्रुप में छुपी हुई हैं। टोटल कितनी ऑब्जर्वेशन है इस ग्रुप में, थ्री ऑब्जर्वेशंस हैं। कितनी ऑब्जर्वेशंस हैं? थ्री ऑब्जर्वेशंस हैं। उस थ्री में से वो दो ऑब्जर्वेशन जो आपको मिडल में चाहिए वो इस ग्रुप के अंदर ही है। तीन में से दो आपकी ऑब्जर्वेशंस हैं, लेकिन ऑब्जर्वेशंस तो दिख ही नहीं रही वो क्या है, तो उनका सम डिवाइड बाय टू कैसे करें, उसके लिए फॉर्मूला याद करना है। ठीक है, तो I hope ये जो मैं कर रहा हूं आपको समझ में आ गया। ठीक है, काफी डिटेल में बता दिया, बस अब इनको टोटल कर सकते हैं, आगे वैसे जाने की हमें जरूरत नहीं होती है। ठीक है, <laughs> आगे वाला डेटा नहीं चाहिए होता है, बट बना देते हैं जब बच्चों को सिखाते हैं कि सभी का सीएफ निकालो, वैसे जरूरत नहीं होती है। अब इसको इसमें प्लस कर दो, सर ये 32 आ गया, इसमें प्लस कर दो 40, 42 सॉरी। लास्ट जो Cumulative Frequency होती है वो उतनी ही होती है जितनी टोटल फ्रीक्वेंसी होती है। It is obvious कि सब फ्रीक्वेंसीज को आपने ऐड कर दिया तो यहां पे लिख दिया। तो Median जब अनग्रुप डेटा के, सॉरी ग्रुप डेटा के लिए आपको आएगा तो आपको सिर्फ एक ही कॉलम बनाना है सीएफ का, नथिंग एल्स। ठीक है, समझाने में टाइम लगा रहा हूं बट आपको जल्दी से सीएफ निकाल लेना, जैसे मैंने आपको बताया, पहला वही लिखना है, फिर ऐसे ऐसे ऐड करते जाओ, ऐड करते जाओ, पूरा कॉलम तैयार हो जाएगा। ओके डियर, जो आपको मैंने मोड सिखाया था, मोड, उसमें कोई भी कॉलम नहीं बनता है। जो आपको Median सिखाया था उसमें पहले एक्सआई बनाना पड़ता है, उसके आगे फिर नेक्स्ट कॉलम हमारे चलते हैं। Median में सिर्फ आपको एक ही कॉलम बनाना है, CF. I hope it is clear कि ये दो ऑब्जर्वेशंस को मैंने आपको कैसे ढूंढ के दिखाया। अगर आपको इसमें कंफ्यूजन है कि सर बहुत टाइम लग रहा है इसमें, अरे टाइम की क्या बात है, तो आपको हम एक और चीज सिखाते हैं और भी हम यहां पर आपको बताते हैं कि आपको सिर्फ क्रैमिंग टाइप करनी है तो आप सीएफ निकालो फटाक से, ऐसे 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 प्लस करके निकल के सीएफ। अब देखो आगे, अब देखो आगे कि आपको क्या करना है, प्रोसेस क्या है। अभी फॉर्मूला जब अप्लाई करेंगे, पहले आप निकालेंगे n by two. N by two होता है फ्रीक्वेंसी का हाफ, मिड में तो जाना ही पड़ेगा, तो आपको निकालना है एन बाई टू। एन हमारा 42 डिवाइड बाई टू कितना आया, ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी वन। ठीक है, अब इस 21 से जस्ट ग्रेटर जो सीएफ है उसको पकड़ो, the cumulative frequency just greater than, just greater than 21, that is n by two. ऐसे लिखता हूं, just greater than n by two, यानी हाफ ऑफ द ऑब्जर्वेशन से जस्ट ग्रेटर वाली CF, half of the observation से जस्ट ग्रेटर वाली सीएफ, वही आपको चाहिए होती है, वही मैं यहां पर आपको ये समझा रहा था। The cumulative frequency just greater than n by two, that is just greater than 21। 21 से जस्ट ग्रेटर सीएफ कौन सी है, इसमें देखना है कॉलम में, सीएफ वाले कॉलम में देखना है, just greater, just greater, just greater CF. Sir 21 से अबव 32 भी है, 42 भी है, ये नहीं लेना है। जस्ट ग्रेटर मतलब उससे पहली वाली जो बड़ी सीएफ है, तो आपको वो क्या मिली, 22, ये वाली। इसके सामने वाली जो class interval होती है उसके अंदर आपका Median छुपा होता है, जो मैंने पहले ही आपको समझा दिया कि कैसे मैंने ढूंढा उसको। तो ये वाली आपको क्लास इंटरवल चाहिए, आपका Median इसके अंदर छुपा हुआ, आपका जो आंसर आएगा Median का वो 70 और 80 के बीच में आएगा। जैसे मैंने मोड के केस में भी बताया था, जब आप modal class ढूंढ लेते हो तो modal class के अंदर ही आपका मोड छुपा होता है, आपका आंसर छुपा होता है। यहां पर इस क्लास इंटरवल को हम बोलेंगे Median क्लास, इसी के अंदर हमारा Median छुपा हुआ है। तो ये है प्रोसेस लिखने वाला, जैसे आपको लिखना है एन बाई टू निकालना है, जो नंबर आएगा उसे जस्ट ग्रेटर सी एफ पकड़ो, ये है 22, इसके सामने वाली क्लास इंटरवल को बॉक्स में रख लो, आपका आंसर इसके अंदर छुपा हुआ है। और साथ में आपको कुछ टर्म्स और चाहिए, और वो क्या टर्म्स चाहिए आपको, यहां पर चाहिए उसके सामने वाली फ्रीक्वेंसी, इसको भी सर्कल कर लो, और इसके ऊपर वाली सी एफ चाहिए 19। तो आप बोलोगे सर ये ऊपर वाली सी एफ क्या करना है? बच्चे मेरे जो फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है उसमें आपको ये टर्म्स चाहिए होंगी। फॉर्मूला कैसे बना वो एक अलग स्टोरी है, 10th में उसका प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, अगर करना है मेरे को बता देना, मैं प्रूफ भी समझा दूंगा। अभी जो फॉर्मूला है उसमें जो जो टर्म चाहिए वो मैं लिख रहा हूं। क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट चाहिए Median क्लास की, इसकी फ्रीक्वेंसी चाहिए, इसके ऊपर वाली सी एफ चाहिए। इस 22 का फॉर्मूले में कोई रोल नहीं है, ये 22 ने सिर्फ हमें Median क्लास फाइंड करके दी है, ठीक है, इस 22 का कहीं रोल नहीं है, राइट। चलिए अब हम यहां पर लिख रहे हैं Median का फॉर्मूला। तो बच्चे Median का एक छोटा सा फॉर्मूला है, बड़ा ही प्यारा सा, आपको लिखना है L plus N by two minus C F divide by F into H, इसको याद कर लो। What is L? जो आपने Median क्लास पकड़ी ना, ये वाली जिसके अंदर आपका Median छुपा हुआ है, उसकी जो लोअर लिमिट है that is L, ठीक है, 70 यहां पर एल हो गया। और एन बाई टू क्या हो गया, 50% ऑफ द ऑब्जर्वेशन जो आपने निकाला वो जो नंबर आया वो है 21। इसमें सी एफ क्या है, ये 19, इस Median, अ, क्लास के ऊपर वाली सी एफ लेनी। और एफ क्या है, Median क्लास वाली सामने वाली फ्रीक्वेंसी। एच क्या है, क्लास साइज, मोड के केस में मैंने आपको समझाया था वहां भी एच यूज होता है, क्लास साइज। जैसे जैसे 30, 40, 50, 60, कितने का साइज चल रहा है, 10 का, तो एच का वैल्यू 10, दैट्स ऑल। ये फॉर्मूला है, वैल्यू सारी निकाल दी, डालो, आंसर आ गया। मेरे बच्चे देखो, what is L, 70, N by two twenty one, C F यहां पर 3। अच्छा ये फ्रैक्शन भी बताऊं, ये जो न्यूमिनेटर पार्ट है ये कभी नेगेटिव नहीं आएगा, याद रखना। एन बाई टू यानी 50% ऑब्जर्वेशन का जो वैल्यू आपने यहां लिखा होगा ये हमेशा बड़ा होगा इस सी एफ से, तो इसलिए कभी यहां पर नेगेटिव नहीं आएगा। ये नंबर बड़ा होगा, ये नंबर छोटा होगा। बच्चे गलती से अगर आप 22 लिख लेते हो तो यहां आपका नेगेटिव आना स्टार्ट हो जाएगा, तो समझो आपने गलत किया। यहां कहीं पर भी नेगेटिव कभी नहीं आता है, ठीक है। तो यहां पर आपके पास आ गया एन बाई टू, यहां सी एफ और नीचे आ गया एफ आपका 3, और क्लास साइज कितना आ गया सर जी 10 का। इसको करेंगे हम सिंप्लीफाई।
सर जी ये आ गया हमारे पास two by three into ten, या क्या ये कैंसिल होता है? सर ये कैंसिल तो नहीं होता सर थ्री से, तो ऐसे कर दो ट्वेंटी बाई थ्री। यहाँ पर भी आप एक गड़बड़ करते हो, गड़बड़ कुछ नहीं करते हो, आंसर भी निकाल लेते हो, लेकिन टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगाते हो। आप इसे सेवेंटी के साथ थ्री का एलसीएम लेना स्टार्ट कर देंगे, जैसे आप लिखेंगे ऐसे सेवेंटी के नीचे वन, इसका फिर एलसीएम लेंगे, ये उधर करेंगे, फिर एक बड़ा नंबर ऊपर बनेगा, उस बड़े नंबर को आप थ्री से डिवाइड करेंगे, टाइम वहीं चला जाएगा। अरे भाई मेरी बात सुनो, ये जो सेवेंटी साइड में लिखा ना, इसको साइड में रहने दो। आप ट्वेंटी को थ्री से डिवाइड करो, ये डेसिमल में जो भी आएगा उसको सेवेंटी में बस ऐड कर दो, that's all. तो यहां पर देखें ऐसे करना है, सेवेंटी ट्वेंटी को थ्री से डिवाइड करें कितना आता है six point six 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 six, ठीक है। तो आपके पास टोटल आ गया seventy six point six six six, ऐसे चलता जाएगा। तो यही रख लो अप्रॉक्स सिक्स सेवन भी कर सकते हो उसको, ठीक है, that's all. तो seventy six point six seven is your median. अब उसका सब क्वेश्चन अगर उसने ये पूछ लिया कि सर ये जो Median आया इसको इंटरप्रिएट करो, एक्सप्लेन करो what it means, तो भाई इसका मतलब क्या है? या आपकी क्लास के मार्क्स थे, फोर्टी टू स्टूडेंट्स थे, इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है fifty percent students of your class, fifty percent students of your class scoring seventy six point six seven marks are more than this, और फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इससे कम मार्क्स ले रहे हैं या फिर इतने ले रहे हैं। ये मिड वैल्यू है आपके जितने भी मार्क्स आए, यानी इतना Median आ रहा है, हंड्रेड मार्क्स का टेस्ट हुआ, अगर इतना Median आ रहा है इसका मतलब आपकी क्लास बहुत अच्छी है, you are very intelligent students, क्योंकि आपके Median की वैल्यू टोटल जो लास्ट ऑब्जर्वेशन थी उसके पास पहुंच रही है। तो I hope it is clear है, इसको एक्सप्लेन जरूर कर लेना, ठीक है। तो बच्चे ये था आज का लेक्चर, बहुत ही सिंपल सा, मैंने आपको Median पूरा डिटेल में समझा दिया अनग्रुप डेटा के लिए और ग्रुप डेटा में क्या चैलेंज आता है, उसमें हमने कैसे मिड वैल्यूज़ को ढूंढना होता है, जो सेंटर में दो वैल्यूज या एक वैल्यू छुपी होती है, ठीक है, वो सारा प्रोसेस बताया। फिर उसके बाद सी एफ से भी समझा दिया कि पूरा लिखना कैसे है। अब आपका काम क्या है, फोर्टीन पॉइंट थ्री एक्सरसाइज या फिर स्टैट का कोई भी क्वेश्चन पकड़ो, क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी जहां गिवन हो, ठीक है, इस तरह का डेटा, ये फॉर्मूला अप्लाई करो बार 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 बार, कम से कम दस क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो ये बेसिक फॉर्मूला। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको जहां पे मिसिंग फ्रीक्वेंसीज होती हैं, जहां फिर लेस देन बिलो वाले जो क्वेश्चंस हैं, मोर देन वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, उनकी प्रैक्टिस करेंगे। आपके सिलेबस में जो कॉन्सेप्ट था वो मैंने आपको पूरा सिखा दिया है। अब हम करेंगे सिर्फ प्रैक्टिस क्वेश्चंस की, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतने ही बच्चे, thank you, bye bye and take care.